कि हेलो गाइज वाट्स वेलकम तो आर्किटेक्टर अटैक मैं इस चैनल पर आर्किटेक्टर स्टडी रिलेड़ेड़ और कंस्ट्रक्शन रिलेड़ेड़ वीडियो बनाता हूं और अगर आप नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजेगा वीडियो पसंद आएगी तो ला देखते हैं ब्रिक पियर अगर आप फ्लेमिज बॉन नहीं जानते तो मैंने वीडियो बनाया है अल्रेड़ी आप जाकर देखकर आएगा यह जो पैटन है यह होता है फ्लेमिज बॉन में रिपीट तो यह पैटन है बीज में आएगा एक हाफ बैट और यहां पर आएंगे यहां ऐसे फुल ब्रिक्स गया गया हाफ बैट ऐसे एक ब्रिक ऐसे एक ब्रिक ऐसे एक ब्रिक ऐसे एक ब्रिक यह हो गया और यह हो गया इवन प्लैन में बीज में फिर से आएगा हाफ बैट पर यहां पर ब्रिक यहां ऐसे आई थी ना तो इस वाले प्लैन में इस वाले लेयर्स को हम एक के बाद यह कैसे अरेंज करते जाएंगे यह और यह इवन फिर और फिर इवन तो एलिवेशन में कुछ इस तरह से हमें दिखाई देगा यह है वन एड़ हाफ ब्रिक पियर इन फ्लैमिज बॉंड तो चलिए इसे अरेंज करकर भी देखी देते हैं मिनी ब्र रखा मैंने हाफ बैट इसे कहते हैं हाफ बैट जब ब्रिक को दो पीसे में हम डिवाइट कर देंगे तो इसे कहते हैं हाफ बैट अब मैंने रखा यह एक ऐसे ब्रिक एक ऐसा ब्रिक ऐसे ऐसे तो यह हो गया एक बैटन अब हमें इसे ही रिपीट करना होगा अब यह बनात हैं ये मैंने रखंद डिया एक बीच में हाफ बैट कि अब हमको हैना ऐसे same ऐसे सेम नहीं रखनाय क्यों यह वाली जो ब्रिक में जॉइंट्स आती हैं हमें से continue नहीं करना है हमें से करना है ब्रेक इसे break करने के लिए अब ब्रिक ऐसे रख देंगे फिर ये वाला आ जाएगा कुछ इस तरह से फिर ये वाला आ जाएगा कुछ इस तरह से फिर ये आ जाएगा इस तरह से अब जो इसके ओपर लेयर आएगी वो आएगी फिर से ये वाली लेयर नीचे हमने एक लेयर जमाल दी जो ओड है फिर ये वाली है इवन लियर अब जो फिर से आएगी वह वाली यह यह आएगी यह वाली लियर तो आई होप कि आपको ब्रिक पियर इन वन और हाफ ब्रिक समझ आ गया होगा अभी देखते हैं फिलाली से साइड में कर देते हैं अभी, देखते हैं two brick piers so two brick piers में यह हो गया one brick यह हो गया two brick अगर इतने विड़ित का पियर है तो यह हो यह होगा two brick piers so इसमें हमें क्या लगेगा uses three by four part फिर एक सब्रिक ho ऐसे रख लेंगे जो हैड दिखाई देखिर पिर आएगा 3x4 वैट है अब फिर यह आएगा ऐसे बिक फिर कुईन क्लोजर फिर एसे ब्रीक फिर क्यों प्रिक फिर ऐसे एक प्रिक तो इसे हम प्राक्टिकल ही करके देख लेंगे तो समझ ही आ जाएगा यही जो पैटन है इसे ही ऐसे यही ऐसे रोकेट हो जाएगा सेकेंड में और एलिवेशन कुछ इस तरह से दिखेगा इसका एलिवेशन में हमको दिख रहा है एक हेडर 3x4 बैट फिर यहां पर एक फुल ब्रिक फिर दो हेडर्स ऐसे ही लिखेगा तो चलिए हम इससे एरेंज करके देखते हैं इसके लिए मैं रखा रहा हूं दो ब्रिक्स ऐसे रख लेंगे पहले फिर रखेंगे हम 3x4 बैट ऐसा 3x4 बैट आ गया यह एक आ गया 3x4 बैट अभी रखेंगे queen closer एसे का गया queen closer ये एक आगया queen closer फिर से रखेंगे ऐसे एक फुल ब्रिक यह अर्ट पिर से रखेंगे दो 3x4 बैट यहां पर आगया एक 3x4 बैट और यहां पर आगया एक 3x4 बैट तो यह हो गया टू ब्रिक पियर फ्लेमिश बॉन्ड का ओड प्लान इवन वाला भी ऐसे सीम ही आएगा बस अब यह ओड है तो इवन में क्या होगा इसे ही हमें ऐसे रोगेट कर देना होगा मैं इवन वाली लेयर नहीं जमा रहा क्योंकि मेरे पास यह 3x4 बैट बस इतनी है यह एक काम करता हूँ जो मेरे पास है वो मैं वो वाले में अरेंज कर देता हूँ यह हो गया और प्लान तो इवन प्लान में आएगे ऐसे दो ब्रिक्स ऐसे आएगे फिर एक आजाएगा क्वीन क्लोजर यह हैं और एक हाजएगा क्वीन क्लोजर यहां फिर आजाएंगी ऐसे ब्रिक्स एक फिर एक ऐसे ब्रिक्स और यहां आएंगी 3 x 4 बैट जो कि मेरे पास नहीं है इतनी है तो यह हमने अरेंज किया 2 ब्रिक पियर यह देखे 1.5 ब्रिक पियर इन फ्लेमिज बॉन कुछ इस तरह से दिखाए देता है और टू ब्रिक में कुछ इस तरह से एक्चुली यह जो वो एम्टी स्पेसस है यहां आना है यह ऐसे 3 x 4 बैट यह वाला बैट तो यह साइस किया मेरे पास ब्रिक अभी नहीं है शार ही थे जो मैंने अरेंज कर दिये हैं तो टू ब्रिक पियर कुछ ऐसा दिखाई देगा यह हमने ड्राइंज भी देखी यहां और हमने इसे अरेंज करके भी देखा अगर कुछ डाउट है तो प्लीज कमेंट कीजे मैं आंसर जरूर करूंगा वीडियो अच्छा दिखा लाइक कीजे शेर कीजे सब्सक्राइब कीजे और अपने फ्रेंड्स को भी मेरा चैनल प्लीज सज़स्ट कीजेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टिक के बाब बाई